नमस्कार, RS Annapurnn Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम pyaj ki chutney बनाना सीखेंगे South Indian style में। इसके लिए हमने कढ़ाई में हम इन खड़े मसालों को भूनना है। दो चम्मच धनिया के बीज है, आधा चम्मच मेथी दाना और सात आठ लाल मिर्च है। इसे हम एक छोटा चम्मच तेल में डाल के उसे भून लेंगे। इसे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है और यह मिर्ची तीखी वाली है। मसाला हमारा भुन चुका है। अब हम इसे निकाल करके ठंडा कर लेंगे और मिक्सी जार में इसका पाउडर बना लेंगे। फिर उसी कढ़ाई में हमने दो बड़े चम्मच तेल डाला है। तेल गर्म होने पर हम इन प्याज को डालेंगे। हमने छोटे साइज़ का प्याज लिया है। चटनी के लिए यह प्याज अच्छा लगता है। अगर आपके पास ना हो तो आप बड़े प्याज को भी मोटा मोटा टुकड़ा काट करके डाल सकते हैं। अगर आपके पास छोटा प्याज हो तो आप इसी प्याज का इस्तेमाल करें। इसे हमें गलने तक पकाना है। प्याज भी अब हमारा गलना शुरू हो गया है और कलर चेंज हो गया है प्याज का। अब हम इसमें इमली का पानी डालेंगे। हमने एक नींबू के आकार का इमली भिगो दिया था और उसे हमने पानी में निचोड़कर आधा कप पानी में हमने उसका पेस्ट बना लिया था। देखिए अब इमली भी इसमें पूरा जल चुका है और तेल ऊपर आ गया है। अब हम उसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हींग, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और हम इसे मिक्स कर लेंगे। और हमने जो मसाला पीस के रखा था उसे भी हम डाल देंगे और इसे भी हम मिक्स करके इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। हमने आधा कप से थोड़ा कम पानी डाला है और इसे हम मिक्स करके पका लेंगे। जब तक कि इसमें तेल ऊपर नहीं आए तब तक हम इसे पकाते रहेंगे। और मसाला भी पक चुका है। अब हम इसे निकाल कर ठंडा कर लेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। दूसरी कढ़ाई में हमने एक चम्मच और तेल डाला है। उसमें हमने राई डाला है और एक चम्मच उड़द की दाल डाला है। इसे भी हम हल्का कलर चेंज होने तक भून लेंगे। फिर हम इसमें आधा छोटा चम्मच हींग डालेंगे और 10-12 पत्तियाँ कड़ी पत्ता डालेंगे। और जो मसाला पीस के रखा था हमने उसे हम डालकर अच्छी तरह फिर से एक बार भून लेंगे। जब तक कि तेल ऊपर नहीं आए तब तक हमें इसे पकाते रहना है। देखिए अब तेल भी ऊपर आ गया है। अब हमारी चटनी बनकर तैयार है। आप इसे रोटी के साथ, पराठों के साथ खाएँ या फिर खाने के साथ खाएँ, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। देखिए हमारी pyaj ki chutney तैयार है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नई वीडियो आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।